Hi guys, very good afternoon. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy चैनल पे, which is a part of Unacademy. A very very good afternoon to all. Alright, चलिए करते हैं आज के सेशन की शुरुआत। आज का टॉपिक आप सभी लोगों को पता है, म्यूजिक एंड इंस्ट्रूमेंट्स और उसके साथ में कुछ फेमस पर्सनालिटीज। ये हमारा आज का टॉपिक रहने वाला है। और ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है ये मैंने आपको अनअकैडमी पे थ्योरी के फॉर्म में ऑलरेडी पढ़ा दिया है। तो अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिसने ये क्लास नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिएगा। अनअकैडमी पे जाइएगा, मेरी प्रोफाइल पे जाइएगा KRAti SINGH, वहाँ पे आपको पूरी की पूरी लिस्ट मिल जाएगी art and culture की। ठीक है, वेरी गुड आफ्टरनून। ओके चलो। हम्म, पल्लवी, मिष्टू, मौसमी, अमर, ज्योत्सना, ड्यू, कमल। ये आलेख तुम रोज रोज मुझे क्यों बताते हो that you are from Odisha? मुझे याद हो गया है। चलिए तो करेंगे अपने टॉपिक की शुरुआत, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि आज आपके और कौन-कौन से क्लासेस हैं जिनको कंडक्ट किया जाएगा। इस क्लास के बाद में शाम को चार बजे अनअकैडमी पे आपका स्पेशल क्लास रहेगा टॉपिक पॉलिटी का कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज। ठीक है, टॉपिक क्या है? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज। इसके बेसिस पे आपको क्या मिलेंगे? क्वेश्चंस मिलेंगे, वहां पे पूरा एक्सप्लेनेशन मिलेगा, पोल बेस्ड आपका ये सेशन रहने वाला है। ठीक है, तो ये क्लास स्किप मत करना क्योंकि ये आपका स्पेशल फ्री क्लास है। ऑलराइट, इसको जरूर से अटेंड करिएगा। आकाश, अदिति, प्रीत, मिगल बाबू, नमन, अमर, I am possible. इसके बाद में शाम को आठ बजे का जो आपका क्लास होगा वहां पे आपका आज से शुरू होने जा रहा है थ्योरी का पार्ट, जिसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे वैदिक सभ्यता के बारे में। जब वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे तो ऑब्वियस सी बात है इंडस वैली सभ्यता या इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में थोड़ा बहुत एक बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो भी डिस्कस होगा। ये क्लास आपका थ्योरी क्लास होगा, यही यूट्यूब पे इसको कंडक्ट किया जाएगा। अब ये ध्यान रखना, जो भी आपके क्लासेस हम ले रहे हैं वो आपका प्रीलिम्स एंड मेंस दोनों को कवर करते हुए चलेगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के अभी भी मेरे पास में मैसेजेस आते हैं कि ma'am what to do for the mains. बेटा ये पढ़ा तो ना, सिलेबस थोड़ी ना बाहर हो जाएगा, सिलेबस तो वही रहेगा, कंटेंट भी वही रहेगा, सिर्फ एक स्टैंडर्ड आपको ऊपर जाना है तो वो स्टैंडर्ड ऊपर आपको यहाँ मिलेगा। ठीक है, तो सब तैयार? मनोज, आनंद, लोकेश, राजन, ओके। तो ये है आपका कंप्लीट प्रोग्राम अनअकैडमी पे। I hope कि आप सभी लोग जो हैं वो तैयार हो गए होंगे। सत श्री अकाल, वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले वो नाम जो अभी हाल ही में सुर्खियों में रहे। पहला बंगाली सिंगर जिनका नाम है संध्या मुखर्जी, अभी हाल ही में इनकी डेथ हुई है। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इनका जो नाम है वो कौन से स्टेट से या फिर कौन सी लैंग्वेज के साथ में जुड़ा हुआ है। तो बंगाली सिंगर। नेक्स्ट पद्मश्री अवार्डी जिनका नाम है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, नाम है सुलोचना चवन। क्या नाम है? सुलोचना चवन। इनको पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया और इसी के साथ में इनका नाम किससे जुड़ा हुआ है? लावनी के साथ में जुड़ा हुआ है। किससे? लावनी सिंगिंग। यानी कि सिंपल सी बात है कि हम बात कर रहे हैं किसके बारे में? मराठी या फिर महाराष्ट्र के बारे में, क्योंकि लावनी डांस फॉर्म कहाँ का डांस फॉर्म है? तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र का डांस फॉर्म। तमाशा पूछा जाए, तमाशा तो वो भी कहाँ का होगा? ये भी महाराष्ट्र का ही आपको मिलेगा। अगला, अगला नाम है सिंगर निर्मला मिश्रा। सिंगर निर्मला मिश्रा, यहाँ क्वेश्चन बनेगा कि इनका नाम कौन से क्षेत्र से, कौन से फील्ड से जुड़ा हुआ है। तो ये कौन थी? ये थी सिंगर। अभी हाल में इनकी भी डेथ हुई है। ये नाम आपसे पूछे जाने की काफी ज्यादा संभावनाएं हैं क्योंकि ये काफी दिनों तक लाइमलाइट में चलता रहा। पंजाब के अंदर बहुत ही ज्यादा फेमस सिंगर के रूप में भी इनको जाना जाता है, जिनका नाम है पंजाबी सिंगर बलविंदर साफरी। क्या नाम है? बलविंदर साफरी। अभी हाल ही में इनकी हत्या की गई थी, अगर आपको याद हो तो। अभी लेटेस्ट की ही यहाँ पर ये बात थी, ठीक है। हाँ, पंजाब। अगला नाम गजल की जब बात आती है तो आपने सुना होगा जगजीत सिंह जी का नाम बहुत ही ज्यादा फेमस है। दूसरा नाम गजल में जो आता है वो है भूपेंद्र सिंह जी का। किसका नाम है? भूपेंद्र सिंह जी का। तो भूपेंद्र सिंह जी जो हैं इनका नाम गजल से जुड़ा है और इनकी भी अभी हाल ही में क्या हुई थी भाई? डेथ हुई थी। नेक्स्ट, ये भी आपसे ऑलरेडी पूछा जा चुका है। अभी देखो मैंने तुम्हें जम्मू एंड कश्मीर का पेपर शेयर किया था, उड़ीसा का पेपर था वो भी शेयर किया, एफसीआई के जो क्वेश्चंस आए हैं वो तो कल मैं आपको क्लास में सुबह सात बजे सॉल्व करवाऊंगी। हर पेपर का स्टैंडर्ड सेम है, कहीं पे कुछ बदल नहीं रहा है। अगर art and culture में एक पेपर में दो सवाल आए हैं तो अगले में तीन आए हैं, कम नहीं हुए हैं, बढ़ रहे हैं। तो इन टॉपिक्स को जो अभी लाइटली ले रहे हैं ना, बाद में फिर वो आते हैं, मैम प्लेलिस्ट दे दीजिए। जय श्री राम। अगला संतूर वादक जिनका नाम है भजन सोपोरी, इनका नाम भी अभी हाल ही में आया था सुर्खियों में और आपको याद होगा कि यहाँ पर ये नाम किससे जुड़ा हुआ है? संतूर के साथ में जुड़ा हुआ है। थर्सडे को है आपके दो क्लासेस art and culture के, एक्चुअली मुझे कंटेंट ढूँढने में थोड़ा सा समय लग रहा था, इसलिए थर्सडे को दो क्लासेस आपके art and culture ही रहेंगे। अगला है बॉलीवुड सिंगर के के, वेरी फेमस नेम, कोलकाता के अंदर एक कॉन्सर्ट के दौरान इनकी डेथ हुई थी, इनका नाम भी पता होना चाहिए आपको। नेक्स्ट नाम है पद्म विभूषण अवार्डी शिव कुमार शर्मा, ये नाम अभी आपके पेपर में आया था। कौन सा नाम है? शिव कुमार शर्मा जी का। ये किससे जुड़े हुए हैं? संतूर। किससे? संतूर के साथ में इनका नाम जुड़ा हुआ है। दीपक, ये इतनी हँसी काहे आ रही है? ये सारे दांत बाहर निकले चले आ रहे हैं, सब लोग क्या कहेंगे? कैसे हंस रहे हो? आराम से हंसो। ऐसे हंस रहा है, ऐसे सारे दांत निकाल निकाल के, आराम से मुन्ना, बस एक पल है। देखो गाने भी शुरू हो गए वहाँ पे के के के। अगला सुनिएगा, यहाँ पे नाम है यहाँ पे प्रफुल्ल कर, इनकी भी अभी हाल ही में डेथ हुई है और इनका नाम जुड़ा हुआ है किसके साथ में? ओडिशा के साथ में। किसके साथ? ओडिशा के साथ में नाम जुड़ा हुआ है। फाइन, नेक्स्ट, आहा, सोने की बात हो और इनका नाम ना है, ऐसे कैसे हो सकता है? ये है पपी लहरी। कौन है पपी लहरी? अभी हाल में इनकी भी डेथ हुई थी। ये म्यूजिक कंपोजर एंड सिंगर भी हैं। ठीक, आइए जरा चलते हैं सवालों की तरफ। हाँ, ये वाला हंसो। <laughs> चलें फिर शुरुआत की जाए। All good to go? <laughs> अच्छा, बहुत दिनों बाद आज हैप्पी हुआ होगा। आइए जरा बताना शुरू करिए। सवाल कहा जा रहा है doctor A P J Abdul Kalam used to play the which instrument, यानी कि ए पी जे अब्दुल कलाम जी जो थे उनके नाम के साथ में इसमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट जुड़ा हुआ है? हाँ जी, फीफा के ऊपर पूरा अलग से हम एक सेशन लेंगे थर्सडे को 12 बजे यहीं पर, और कल न्यूज पढ़ाएँगे आपको फीफा की पूरी। आज जो कुछ मतलब रात में जितने भी अवार्ड्स वगैरह सारी चीजें थी वो कल के क्लास में पढ़ाएँगे। आज मैंने सिर्फ सुबह आपको एक आउटलाइन दे दिया था कि भाई ये ये हुआ है, कल डिटेल में पढ़ेंगे। हम्म, वायलिन बजाते थे वो। हाय रे इमोजी, इसका आंसर क्या होगा यहाँ पे? नदेश्वरम। नदेश्वरम। मैक्सिमम बच्चों ने इसका आंसर वायलिन किया है, मैक्सिमम ने वायलिन किया, मैक्सिमम क्या, सभी ने वायलिन किया, सबके सब गलत हो। चलो अगला बताइएगा। अभी हाल ही में ये क्या है, जैसे कि शहनाई होती है ना, बिल्कुल उसी तरीके से एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको अभी हाल में जीआई टैग दिया गया। ठीक है, सवाल में कहा जा रहा है कौन से स्टेट से, <clears throat> कौन से स्टेट से? तमिलनाडु। तमिलनाडु, बिल्कुल सही जवाब, Tamil Nadu is the correct answer. Tamil Nadu में ये इंस्ट्रूमेंट आपको मिलेगा। अगला, उस्ताद बड़े गुलाम अली खान, इनका जो नाम है ये जुड़ा हुआ है क्लासिकल म्यूजिक के साथ, बट कौन से टाइप की म्यूजिक? मैंने आपको पढ़ाया था Hindustani classical music and Carnatic music.
दो अलग अलग टाइप की म्यूजिक्स होती हैं। हिंदुस्तानी क्लासिकल के अंदर आप देखोगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि धुमरी, ध्रुपद, ये सब आपको मिलेगा किसमें, हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक में। अच्छा, तुम्हारा निकनेम मुन्ना है, ओए होए, बताएं। धुमरी, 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 अच्छा अच्छा अच्छा, धुमरी बिल्कुल सही जवाब है। ठीक, धुमरी। मैं फिर से बता दूं, बहुत सारे बच्चे आप में से ऐसे होंगे जिन्होंने आज तक ये सारे टॉपिक कभी देखे भी नहीं होंगे, बट मैंने हर एक क्लास आपका थ्योरी में अनअकैडमी ऐप पे फ्री क्लासेस में पढ़ा दिया है। अभी इसी महीने में मैंने कम से कम पांच क्लासेस लिए होंगे art and culture के, और एक बार फिर से इसी थर्सडे को दो टॉपिक और हम आपके रखेंगे art and culture के। एक क्लास आपका रहेगा इतने बजे और एक क्लास आपका रहेगा इतने बजे, ठीक है। कहाँ? वहीं ऐप पे फ्री क्लासेस में। अब नहीं पढ़ोगे तो वो गलती देखो आपकी है, वहां पे मेरी कोई गलती नहीं है। अगला देखिए, एम एस सुब्बुलक्ष्मी, ये सवाल सीजीएल ने भी पूछा था अभी, और सीएचएसएल जब अभी आएगा ना तो वो भी ये सवाल बनाएगा। आपको बताना है इनका नाम कौन से टाइप ऑफ म्यूजिक से जुड़ा हुआ है। अच्छा, अवनी दीदी थी, ओके, बताएं। बी कर्नाटिक म्यूजिक के साथ में जुड़ा है। सब कर्नाटिक के साथ में जा रहे हैं, एवरीवन विद अ कर्नाटिक। इतने चालू हो तुम लोग, इतने चालू हो, लिटरली तुम लोग एक नंबर के चालू हो। पूछो क्यों? अब नाम देख के पता चल रहा था कि ये जो नाम है ये साउथ इंडियन होगा, है ना, तो तुरंत से दिमाग के घोड़े दौड़ाए और आंसर किया Carnatic. But I am damn sure कुछ बच्चों को छोड़ के, मतलब तीन चार बच्चों को छोड़ के मैक्सिमम बच्चा जो है उसके दिमाग में आंसर नहीं आया होगा। नहीं, कह दो कि ये झूठ है, कह दो बेटा, तुम लोग कितनी दूर की सोचते हो ना, सब समझ में आता है। भीमसेन जोशी, ये सवाल भी अभी सीजीएल ने पूछा था, बताइए। ये सब अभी तुमको पढ़ाया है, सब पढ़ा के रखा है अभी, बताइए। नाम से पता चल जाता है। हम्म, बताओ। ये झूठ है, कह दिया, पिटाई नहीं हुई तुम्हारी। हिंदुस्तानी म्यूजिक, अब देखो ये नाम देख के समझ रहे होंगे कि नॉर्थ इंडियन है। अब अगर कुछ नहीं भी याद होगा तो मैंने आपको पढ़ाया था कि जो हिंदुस्तानी म्यूजिक होती है वो हमेशा आपको नॉर्थ इंडिया में मिलेगी, कर्नाटिक म्यूजिक जो होती है वो आपको हमेशा साउथ इंडिया में देखने को मिलेगी। तो आप इसको ऐसे भी आंसर कर सकते हो, ठीक। अगला सुनिएगा, शोभा मुदगल। शोभा मुदगल ये भी कौन है? ये भी म्यूजिक से जुड़ी हुई है, वोकलिस्ट है। आपको बताना है इनका नाम कौन सी म्यूजिक के साथ में जुड़ा हुआ है।
बताइए। आज शाम को आठ बजे आपका वैदिक सिविलाइजेशन का आ, क्लास होगा, जो कि हम दो पार्ट में पढ़ाएंगे, एक पार्ट आज एक पार्ट कल, क्योंकि वो ऑलरेडी दो पार्ट्स में ही डिवाइडेड है। कर्नाटिक, यहाँ पे भी कर्नाटिक बता रहे हो, गलत हो गया भाई, गलत हो गया, हिंदुस्तानी है। अगला बताइए, Hari Prasad Chaurasia ji, very famous name, very very famous name. हम्म, शाम के आठ बजे का क्लास यही यूट्यूब पे होगा बेटा, यही यूट्यूब पे होगा। और शाम के चार बजे का क्लास जो कि आपका ऐप पे होगा, टॉपिक है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज। नहीं बेटा, जो क्लास का समय जो है वो वही रहेगा, चेंज नहीं हो सकता। इसका आंसर क्या होगा? फ्लूइड। इसका आंसर क्या है? फ्लूइड। नेक्स्ट देखिए, Ravi Shankar ji, very famous name again. Ravi Shankar ji का नाम किसके साथ में जुड़ा हुआ है? अच्छा सेम लिखा हुआ था, ओके ठीक है, कोई ना, आंसर वो नहीं था ना <laughs> तो कोई तकलीफ नहीं है उसमें। आगे बताओ, जब ऑप्शन बनते हैं ना तो कई बार हो जाता है ऐसा। Ravi Shankar ji is famous for sitar वादक थे, सितार वादक, सितार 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 सितार। ओके नेक्स्ट भाई, M S Gopala Krishnan, M S Gopala Krishnan. ये तपलीक कौन सा होता है? तपलीक, तबला तो सुना है, तपलीक ये किसी का नया वर्जन आया है क्या? हम्म ओके, ये हो जाएगा यहाँ पे वॉयलिन। क्या होगा? वॉयलिन इसका करेक्ट आंसर बनेगा। वेरी गुड। चलो नेक्स्ट पे आओ, जाकिर हुसैन, ये सवाल भी अभी सीजीएल ने पूछा था, ये क्वेश्चन भी अभी सीजीएल ने पूछा था, बताएं। ये टॉपिक्स होते बहुत छोटे छोटे से हैं, पढ़ाने में इनको समय नहीं लगता है, लेकिन जब एग्जाम में आते हैं और आपने ना पढ़ा हो तो ऐसा लगता है हाय कितने जन्मों का बदला हमसे लिया जा रहा है, है ना। चलो बताओ। ओके, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Tabla is the correct answer. चलिए नेक्स्ट पे आए, बताइएगा। अल्लाह रखा खान, अल्लाह रखा खान, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। दस क्वेश्चंस आए थे, अरे वाह, तुमने सॉल्व कर लिए थे? पहले ये बताओ मुझे।
आज सर्दी बहुत है मैम, हाथ नहीं चल रहे हैं। उन बच्चों से पूछो जिन्होंने सुबह सात बजे का क्लास किया था और साथ ही साथ में अपने नोट्स भी बनाए थे, उनका दर्द सोचो, लेकिन उनका ये जो दर्द है ना बाद में जाके उनको जरूर से रीपे होगा। इसका आंसर क्या है? तबला। अगला तबला। अगला Ali Akbar Khan, Ali Akbar Khan instrument, musical instrument, Ali Akbar Khan. Veena, veena, veena के साथ में जा रहे हैं। सारुद, गलत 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 गलत। चलिए नेक्स्ट पे आइए। Which of the following musical instrument is of Indian origin? इसमें से कौन सा ऐसा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिसकी शुरुआत भारत से ही होती है, जिसकी शुरुआत भारत से ही होती है? हाँ नहीं, हमें तो उठना ही पड़ता है यार सुबह पांच बजे। बताइए, गिटार, ड्रम, पियानो। ये देखो ड्रम लिखा हुआ है ना, हंड्रेड ड्रम फेस्टिवल मेघालय के अंदर मनाया गया था, ये भी आपके सीजीएल में पूछा गया था, दो दिन पहले पढ़ाया था और अगले ही दो दिन छोड़ के सवाल आपके पेपर में आ गया था। इसका आंसर क्या है? Flute is the correct answer. अगला सुनिएगा, धुमरी सिंगर जिनका नाम है Girija Devi, very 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 famous name. कहा जा रहा है कि ये बताइए, घर आना कह मत देना कि नहीं पढ़ाया है, बता दिया मैंने। बताओ, घर आना, तुम इतना क्यों मुस्कुरा रहे हो, हैं? <laughs> बताइए। लखनऊ, लखनऊ, कुछ का आंसर बनारस है, कुछ का आंसर लखनऊ है। ओके चलिए देख लेते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बनारस घराना। क्या होगा? बनारस घराने के साथ में इनका नाम जुड़ा है। अगला सवाल देखिएगा, कहा जा रहा है Bobli veena also known as Saraswati veena और Ekanda veena is a large plucked string instrument use in the Carnatic music. एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसको यहाँ पे कर्नाटिक म्यूजिक के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। ये वीणा के तरीके का ही होता है। ये किस चीज का या कौन से पेड़ की लकड़ी का बना हुआ होता है? जैकवुड। अच्छा, जैकवुड का बना हुआ होता है। अच्छा, सैंडलवुड, जैकवुड, सत्यजीत, जैकवुड। ये वाला टॉपिक मैंने अभी नहीं पढ़ाया, मतलब ऐसे अभी नहीं पढ़ाया। चलो ठीक है, इसके ऊपर भी कुछ निकालते हैं कंटेंट। अच्छा, इसका आंसर क्या होगा? Jackwood is the correct answer. अभी पढ़ाएंगे ना थर्सडे को दो टॉपिक, तो उसमें कुछ ऐसे ही ढूंढेंगे, ठीक है। अगला, घाटम। घाटम कर्नाटिक म्यूजिक में इस्तेमाल होता है, ये क्या है?
ओके आशीष, करेक्ट। बताइए। घाटम क्या होता है? एन अर्थन पॉट होता है, ठीक है, एक पॉट के तरीके से आपको मिलेगा। Next, Amjad Ali Khan, Amjad Ali Khan, name the instrument. मिट्टी का मटका जो होता है ना, अर्थन पॉट, अर्थन का मतलब है मिट्टी का बना हुआ, अर्थन। ये क्या होगा? सारुद। अगला, Bobli veena is also known as, अभी हमने देखा ना, आपसे कहा जा रहा है ये कौन से स्टेट में इस्तेमाल किया जाता है, नेम द स्टेट। अभी आपने देखा, मैंने इसके बारे में आपको बताया ना, अब आप बताइए कौन सा स्टेट होगा, नेम द स्टेट। क्या बनेगा ये? आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। अगला बताइए इसमें से कौन सा ऐसा है जो कि परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट का एग्जाम्पल नहीं है, नहीं है, सॉरी नॉट पूछा गया है। डमरू, डमरू नहीं है, बिल्कुल सही जवाब, बहुत बढ़िया। इसके लिए आपको मिलते हैं एक लाख रुपए। नेक्स्ट, वो भी वर्चुअल फॉर्म में, which of the following is the oldest khayal gharana? आपको पढ़ाया था ना मैंने, ये अलग-अलग घराने पढ़ाए थे हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक के अंदर, बहुत सारे घराने होते हैं। फिर मैंने आपको बताया था धुमरी में क्या होता है, ख्याल में क्या होता है। अब आप बताओ सबसे पुराना ख्याल घराना कौन सा है? जिस बच्चे ने नोट्स बनाए होंगे उसके लिए आसानी होगी। वो देखो एक है हार्दिक, पूछ रहा है कि मैम ये आपने कब पढ़ाया, बताया ना। अब आखिरी ऑप्शन यही है कि जिस दिन जो टॉपिक पढ़ाएं उसका लिंक हम ही ढूंढ के लेके आके क्लास में शेयर करें। This is the last thing which I can do for you. Answer क्या होगा? ग्वालियर घराना। नेक्स्ट आइए, the raga Miya Malhar is created by, Miya Malhar is created by, एक ये वाला टॉपिक भी पढ़ाना पड़ेगा मुझे, क्रिएटर्स के ऊपर मैंने अभी पढ़ाया नहीं है आपको। चलो इस थर्सडे को देखते हैं क्या क्या मिलता है, उसके हिसाब से पढ़ाएंगे। <laughs> अच्छा, पिछले मंथ का करंट अफेयर्स छूट गया है तो बेटा आप मंथली का जो कंपाइलेशन है आप उस क्लास को अटेंड कर लो। इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या आएगा? तानसेन। अगला, Ustad Bismillah Khan, very famous name, इनका नाम किसके साथ में जुड़ा हुआ है?
सिंपल है, शहनाई। मतलब शादियों में जाएं और अगर वहां पे आपको एंट्री डोर पे शहनाई ना दिखे तो क्या ही बात है। Which famous musician is believed to have invented the tabla? Tabla जो है ये सबसे पहले किसके द्वारा इन्वेंट किया गया? किसके द्वारा इन्वेंट किया गया? जिनका भी एक टॉपिक छूट गया है या फिर जिन्होंने ये क्लास नहीं देखा है, एक काम करिएगा, प्रति करंट अफेयर्स ऑफिशियल ये टेलीग्राम है, यहाँ पे आपको सारे क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे, वहां पे जाके पिछले हफ्ते का लिंक एक बार चेक कर लेना। क्या हो जाएगा? आमिर खुसरो। अगला, how many swar are there in Indian music? How many swar? क्या होगा यहाँ पे? टोटल ट्वेल्व हो जाएगा। नेक्स्ट, पंडित शिव कुमार शर्मा, पंडित शिव कुमार शर्मा जी का नाम किससे जुड़ा हुआ है? ये हो जाएगा यहाँ पे संतूर के साथ में। किसके साथ? संतूर के साथ। अगला है खुआंग, ये कहाँ का म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है? खुआंग। हाँ यार, ये देखो तीन टॉपिक मुझे मिल गए। ये जब क्वेश्चंस आप कराते हो ना तो आपको पता चलता है कि और कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जिनके ऊपर आपको पढ़ाना पड़ेगा। तो मुझे तीन टॉपिक मिले। एक तो ये है कि कौन सा स्टेट में कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, एक ये है कि कौन से इंस्ट्रूमेंट को बनाने के लिए किस चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है। ये दो तो मुझे कराने पड़ेंगे इस बार। ठीक है, चलो डन। इसका आंसर हो जाएगा मिजोरम। अगला बताइए, इनमें से कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसके अंदर जो स्ट्रिंग्स होते हैं वो हॉर्स के हेयर्स के होते हैं? वो हॉर्स के हेयर्स के होते हैं, बताइए। Allahabad high court junior assistant का पेपर बहुत अच्छा हुआ। अच्छा, पिछले तुम दो दिन से तुम ही थे ना कि मैम इलाहाबाद वाला पेपर है, इलाहाबाद वा-, वाला पेपर है, तुम ही थे ना जो परेशान थे, लेकिन कैंडिडेट कार्बन कॉपी तक नहीं मिली, कैसे मैच करेंगे? आ, होता है कुछ एग्जाम्स में वो कॉपी नहीं मिलती है आपको। होपिंग फॉर द बेस्ट, और क्या कह सकते हैं। हम्म, अच्छा, चिंकारा, चिंकारा, अच्छा Chinkara is the correct answer, Chinkara. How many strings are there in the sarod of the Mihar gharana? Mihar gharana में जो, आ, सारुद का इस्तेमाल किया जाता है उसमें टोटल कितने स्ट्रिंग्स होते हैं? टोटल कितने स्ट्रिंग्स होते हैं? ये कितने हो जाएंगे? 25 स्ट्रिंग्स आपको मिलेंगे। अगला, द टर्म उदार, मुदार, तारा, ये जो तीनों शब्द हैं ये इनमें से किस चीज से जुड़े हुए हैं? ये इनमें से किस चीज के साथ में जुड़े हुए हैं?
हो जाएगा म्यूजिक के साथ में, क्योंकि हम म्यूजिक वाला टॉपिक पढ़ रहे हैं, ऑब्वियस सी बात है। चलिए, तो यहाँ तक मैंने आपको सारी चीजें पढ़ा दी हैं। उम्मीद करेंगे कि आपने इन क्वेश्चंस को प्रॉपरली अटेम्प्ट किया होगा। अगर आपने इसकी थ्योरी नहीं देखी है तो ऐप पे जाइए, वहां पे प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिए। नहीं मिल रहा है कोई बात नहीं, आप सीधे सीधे टेलीग्राम पे जाइए। इसके अलावा जो भी बच्चे ऐसे हैं जिनको फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना है, जिनको सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, वो विजय पथ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। सिक्स थाउजेंड समथिंग इसका कॉस्ट है। जिन बच्चों को सिर्फ और सिर्फ जीएस पढ़नी है वो अनअकैडमी ऐप पे जाके ssc CHSL category को सेलेक्ट करके इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, जो आपको लक्ष्य बैच के नाम से नजर आ रहा होगा। बाईस दिसंबर से शुरू होगा। इसमें सिर्फ और सिर्फ जीएस है, सारे सब्जेक्ट्स हमें आपको पढ़ाएंगे लाइव सेशन में। कोड यूज करना KRATI10 और यहाँ पे टेन परसेंट डिस्काउंट आपको मिलेगा। अगर आप रिकॉर्डेड क्लासेस देखना चाहते हैं तो ssc GS category में जाके आपको वहां पे मिल जाएंगे सारे रिकॉर्डेड क्लासेस ट्रिपल नाइन में। Again the code is KRATI10। दोनों के लिंक आपको टेलीग्राम पे हम शेयर कर रहे हैं। This is a Telegram Krati current affairs official, code will be KRATI10। ठीक है, report and mail is also available. चलो बच्चा, पेपर एनालिसिस देखो, सारे पेपर्स की तो नहीं हो सकती, अभी कल परसों में बहुत सारे पेपर्स हुए हैं, है ना। तो अभी कल सुबह सात बजे जब आपसे मिलेंगे तो वहां पे एफसीआई के क्वेश्चन पहले करवा देंगे, क्योंकि एफसीआई का पेपर पहले लगा हुआ है। ठीक, चलो टिल then खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, keep learning, keep revising. Session को एक बार इसे लाइक और शेयर करिएगा। Bye bye and take.